Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसे पौधे को लेकर आया हूँ जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है, आपके सोचने का तरीका बदल सकता है, आपके रहने खाने का माहौल बदल सकता है। दोस्तों, ये एक ऐसा पौधा है जो हमारे घरों के आसपास पाया जाता है और ये पौधा जो है हमारे घरों में भी रहता है। इस पौधे की जो औषधियाँ हैं वो हमारे घर में रहती हैं। इसे कहते हैं टर्मरिक या हल्दी। दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि भारतीय मसालों में हल्दी का एक अलग ही महत्व है। यही कारण है कि आपको घर की रसोई में हल्दी ज़रूर मिलेगी। हल्दी खाने का स्वाद और रंग रूप तो बढ़ाती ही है, साथ ही यह कई तरह के रोगों से भी रक्षा करती है। प्राचीन काल से ही हल्दी को जड़ी बूटी के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। दोस्तों, आयुर्वेद में हल्दी के फायदे के बारे में विस्तृत उल्लेख है। इस लेख में, इस वीडियो में हम आपको हल्दी के फायदे, नुकसान और खाने के तरीके के बारे में विस्तार से बताने चल रहे हैं। दोस्तों, आप जैसे जानते हैं कि हल्दी क्या है, what is haldi, what is turmeric. हल्दी एक जड़ी बूटी है। इसका इस्तेमाल मसालों के रूप में प्रमुखता से किया जाता है। हिंदू धर्म में, पूजा में या कोई भी शुभ काम करते समय हल्दी का उपयोग किया जाता है। खाने के अलावा कई तरह की बीमारियों से बचाव में भी हल्दी का उपयोग होता है। इस समय पूरी दुनिया में हल्दी के गुणों पर रिसर्च चल रहे हैं और कई रिसर्च आयुर्वेद में बताए गुणों की पुष्टि करते हैं। हल्दी की कई प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें मुख्य रूप से निम्नलिखित चार प्रजातियों का प्रयोग चिकित्सा में किया जाता है, जिसे कहते हैं करक्यूमा लॉन्गा। हल्दी की इस प्रजाति का उपयोग मुख्य रूप से मसालों और औषधियों के रूप में किया जाता है। इसके पौधे 60 से 90 सेंटीमीटर तक ऊंचे होते हैं। इस हल्दी का रंग अंदर से लाल या पीला होता है। यही वह हल्दी है जिसका उपयोग हम अपने घरों में सब्जी बनाने में करते हैं। फिर आता है करक्यूमा अरोमेटिका, इसे जंगली हल्दी कहते हैं। करक्यूमा अमाडा, इस हल्दी के कंद और पत्तों में कपूर और आम जैसी महक होती है, इसी वजह से इसे आमा हल्दी कहा जाता है। करक्यूमा कैसिया, इसे काली हल्दी कहते हैं। मान्यताओं के अनुसार इस हल्दी में चमत्कारिक गुण होते हैं। इस हल्दी का उपयोग ज्योतिष और तंत्र विद्या में होता है। तो दोस्तों, ये जो टर्मरिक है, हल्दी है, वो बहुत ही फायदेमंद चीज़ है।
मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हल्दी के फायदे और सेवन का तरीका। हल्दी हमारे शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाती है, जिस वजह से तमाम तरह की संक्रामक संक्रामक बीमारियों से बचाव होता है। हल्दी में वात, कफ दोषों को कम करने वाले गुण होते हैं और यह शरीर में खून बढ़ाने में मदद करती है। डायबिटीज़ में हल्दी का सेवन बहुत ही उपयोगी माना जाता है। जुकाम में हल्दी के फ़ायदे, अगर आपको जुकाम है दोस्तों तो हल्दी का उपयोग कैसे करें? हल्दी की तासीर गर्म होने की वजह से जुकाम में इसका सेवन करना फ़ायदेमंद रहता है। हल्दी के धुएँ को रात के समय सूंघने से जुकाम जल्दी ठीक होता है, अर्थात हल्दी का वाष्प लेना है, ठीक है। हल्दी सूंघने के कुछ देर बाद तक पानी नहीं पीना चाहिए। अगर आपको सिर की फुंसियों से आराम, अगर आपको सिर की, सिर में फुंसियाँ हो गई हैं, सिर में छोटे-छोटे फोड़े हो गए हैं, दर्द हो रहा है, तो क्या करें? गर्मी के मौसम में सिर में फुंसियाँ निकलना एक आम समस्या है। हल्दी के लाभ, सिर में तेज खुजली होती है और खुजलाने पर दर्द और जलन होने पर मिलता है। इस समस्या से आराम पाने के लिए हल्दी और दारू हरिद्रा, भूनिम्ब, त्रिफला, नीम और चंदन को पीसकर रोजाना सिर पर मालिश करें। हल्दी के फायदे, आंखों के दर्द से आराम दिलाती है हल्दी। वो कैसे दोस्तों? आंखों में दर्द होने पर या किसी तरह का संक्रमण होने पर हल्दी का प्रयोग करना फायदेमंद रहता है। एक ग्राम हल्दी को 25 मिलीलीटर पानी में उबालकर छान लें। छानने के बाद इसे आंखों में बार-बार डालने से आंखों के दर्द से आराम मिलता है। कंजक्टिवाइटिस होने पर आप इसी घरेलू उपाय की मदद से आराम पा सकते हैं। हल्दी का गुण आंखों के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों, कान बहने की समस्या से आराम, अगर आपके कान बह रहे हैं तो हल्दी का उपयोग कैसे करें? कान से गाढ़ा तरल तरल निकलना एक समस्या है जिसे आम भाषा में लोग कान बहना कहते हैं। इससे आराम पाने के लिए हल्दी को पानी में उबालकर छान लें और उसे कान में डालें। फिर बात आती है पायरिया। दांतों में अगर पायरिया हो गई है तो पायरिया में हल्दी का प्रयोग कैसे करें? सरसों का तेल हल्दी मिलाकर सुबह शाम मसूड़ों पर लगाकर अच्छी प्रकार मालिश करने तथा बाद में गर्म पानी से कुल्ले करने पर मसूड़ों के सब प्रकार के जो दोष हैं वो दूर हो जाते हैं। हल्दी का गुण पायरिया के लिए फायदेमंद होता है।
अगला हल्दी का जो प्रयोग है दोस्तों, वो ये होता है गले की खराश। अगर आपको गले की खराश है तो गले की खराश होने पर अजमोदा, हल्दी, यवक्षार और चित्रक, इन सब के दो से पाँच ग्राम चूर्ण को एक चम्मच शहद के साथ सेवन करने से गले की खराश दूर होती है। खांसी से आराम भी दिलाता है हल्दी। वो कैसे? हल्दी को भून कर चूर्ण बना लें। हल्दी को भून लें, यानी अगर आपको कच्ची हल्दी मिल जाए या सूखी हल्दी मिल जाए तो उसे जला लें, भून लें। एक दो ग्राम हल्दी चूर्ण के साथ के शहद या घी के साथ मिलाकर खाने से खांसी में आराम मिलता है। पेट दर्द से आराम। अगर आपको पेट में दर्द हो रहा है तो पेट दर्द होने पर हल्दी का सेवन करने से दर्द से जल्दी आराम मिलता है। 10 ग्राम हल्दी को 250 यानी 250 मिलीलीटर पानी में उबाल लें। पेट दर्द होने पर इसमें गुड़ मिलाकर थोड़ा-थोड़ा पिएं। बवासीर, अगर आप बवासीर की बीमारी से परेशान हैं तो खराब जीवन शैली और खराब खान पान की वजह से अधिकांश लोग कब्ज के मरीज हो जाते हैं। कब्ज के कारण ही आगे चलकर बवासीर की समस्या होने लगती है। बवासीर से आराम पाने के लिए सेहुड़, सेहुड़ दोस्तों ये एक देसी औषधि है। सेहुड़ के दूध में 10 ग्राम हल्दी मिलाकर मस्सों में लगाएं। जो आपके बवासीर में मस्से हैं उन मस्सों में लगाना है। इसके अलावा सरसों के तेल में हल्दी चूर्ण को मिलाकर मस्सों पर लगाने से बवासीर में आराम मिलता है। अगर आपको पीलिया हो गया है, जिसे आप जॉन्डिस कहते हैं, हेपेटाइटिस बी बी कहते हैं, पीलिया से आराम दिलाती है हल्दी। पीलिया एक ऐसी समस्या है जिसका सही इलाज ना करवाने पर आगे चल चलकर यह बहुत गंभीर समस्या में बदल जाती है। छोटे बच्चों में यह समस्या ज़्यादा होती है। पीलिया होने पर 6 ग्राम हल्दी चूर्ण को मट्ठे में मिलाकर दिन में दो बार सेवन करने पर 4 से 5 दिन में ही पीलिया से आराम मिल जाता है। इसके अलावा 5 से 10 ग्राम हल्दी चूर्ण में 50 ग्राम दही मिलाकर खाने से भी पीलिया में फ़ायदा होता है। लौह, भस्म, हरड़ और हल्दी इन तीनों को एक बराबर मात्रा में मिलाकर इसकी 375 मिलीग्राम मात्रा में घी और शहद मिलाकर सेवन करने से पीलिया में लाभ होता है। दोस्तों, हल्दी जो है वो डायबिटीज़ में ही फ़ायदा करती है, मधुमेह में भी फ़ायदा करती है, शुगर रोग में भी फ़ायदा करती है। जी दोस्तों, अगर आपको शुगर रोग है, मधुमेह या डायबिटीज़ है, तो दो से पाँच ग्राम हल्दी चूर्ण में आंवला रस और शहद मिलाकर सुबह और शाम को खाना डायबिटीज़ के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा हल्दी दारू हल्दी, तगर और वाइबिडिंग का क्वाथ बनाकर उसकी 20 से 40 मिलीग्राम की मात्रा में 5 से 10 ग्राम शहद मिलाकर सुबह शाम सेवन करने से डायबिटीज़ में फ़ायदा मिलता है। स्तन रोगों से आराम। अगर आपको किसी प्रकार के स्तन रोग हैं, यानी ब्रेस्ट पेन है, तो क्या करें? स्तन से जुड़ी समस्याओं में भी हल्दी का उपयोग करना फ़ायदेमंद रहता है। हल्दी और लोध्र को पानी में घिसकर स्तनों पर लेप करने से स्तन से जुड़े रोगों में लाभ मिलता है। प्रदर या ल्यूकोरिया में हल्दी के फायदे। अगर आपको सफ़ेद पानी आता है, प्रदर है, ल्यूकोरिया है, तो क्या करें? हल्दी चूर्ण और गुग्गुल चूर्ण को एक बराबर मात्रा में मिलाकर इसकी दो से पाँच ग्राम मात्रा का सुबह शाम सेवन करने से ल्यूकोरिया में फ़ायदा होता है। इसके अलावा एक दो ग्राम हल्दी चूर्ण को 100 मिलीलीटर दूध में उबालकर उसमें गुड़ मिलाकर खाने से भी ल्यूकोरिया में फ़ायदा होता है। अगर आप कुष्ठ रोग से पीड़ित हैं, जिसे कोढ़ कहते हैं, उसमें भी हल्दी फ़ायदेमंद होते हैं। हल्दी के प्रयोग से कुष्ठ रोग कुष्ठ रोग के प्रभाव को भी कुछ हद तक कम किया जा सकता है। इसके लिए एक से दो ग्राम हल्दी चूर्ण में गोमूत्र मिलाकर पिएं। इसके अलावा हरिद्रा चूर्ण में बराबर मात्रा में गुड़ मिलाकर गोमूत्र के साथ सेवन करने से दाद और कुष्ठ रोग में फायदा होता है। दाद खुजली में हल्दी हल्दी के फायदे होते हैं। अगर आपको दाद हो गई है, खुजली हो गई है, अगर आपकी त्वचा पर कहीं दाद खुजली हो गई है तो हल्दी के इस्तेमाल से आप इन समस्याओं को जल्दी ठीक कर सकते हैं। इसके लिए खुजली वाली जगह पर हल्दी का लेप या हल्दी के साथ नीम की पत्तियों का लेप लगाएं। चर्म रोग में हल्दी के फायदे। अगर आपको स्किन डिसीज हो गई है या स्किन डिसऑर्डर हो गया है तो हल्दी का उपयोग कैसे करें? खुजली दाद के अलावा चर्म रोग में भी हल्दी का प्रयोग करने से फायदा होता है। इसके लिए दो से पाँच ग्राम हल्दी चूर्ण को गोमूत्र में मिलाकर दिन में दो तीन बार सेवन करें। इसके अलावा हल्दी के चूर्ण में मक्खन मिलाकर चर्म रोग वाली जगह पर लगाने से भी फायदा होता है। अगर आपके शरीर में कहीं पर सूजन है, स्वेलन है, तो वहाँ भी हल्दी फायदेमंद होता है। शरीर के किसी हिस्से में अगर सूजन हो रही है तो हल्दी के उपयोग से आप सूजन कम कर सकते हैं। इसके लिए हल्दी, पिपली, पाठा, छोटी कटेरी, चित्रकमूल, सौंठ, पिपली, जीरा और मोथा को बराबर मात्रा में मिलाकर चूर्ण बना लें। इसे कपड़े से छान कर अलग रख लें। इस चूर्ण को दो दो ग्राम की मात्रा में गुनगुने जल के साथ मिलाकर खाने से सूजन में कमी आती है।
तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि हल्दी की सामान्य खुराक, कितनी खुराक हमको लेनी चाहिए। आमतौर पर एक से दो ग्राम हल्दी का रोजाना सेवन करना सेहत के लिए उपयुक्त है। अगर आप किसी खास बीमारी के लिए हल्दी का उपयोग करना चाहते हैं तो आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह के अनुसार करें। तो दोस्तों, ये रहा आज आपका घरेलू नुस्खा। आपके घरों में विद्यमान है हल्दी, और हल्दी का प्रयोग कैसे करें, किन किन बीमारियों में हल्दी हमारे लिए फ़ायदेमंद है। हमारी माताजी, हमारे पिताजी, हमारे दादा, हमारे बुजुर्ग भी हल्दी का प्रयोग करते थे। जब भी हमें कभी चोट लगती थी, आँखों में कभी चोट लग जाती थी, घुटनों में चोट लग जाती थी, तो वहाँ पर जो है आमा हल्दी का प्रयोग करते थे और उसके जो है उसको तेल में गर्म करके बांध देते थे और सुबह हम लोग फिर से दौड़ना शुरू कर देते थे, खेलना शुरू कर देते थे। तो दोस्तों, ये जो टर्मरिक पाउडर है ये बहुत बड़ी औषधि है, आप इसको अवहेलना मत कीजिए। अपने घर में और अपने स्वास्थ्य के लिए इस हल्दी का प्रयोग करना सीख जाइए, टर्मरिक पाउडर का प्रयोग करना सीख जाइए। मैं तो अपने किचन गार्डन में प्रत्येक वर्ष हल्दी उगाता हूँ और मैं आपको दोस्तों बता दूं कि ये जो हल्दी कच्ची हमारी निकलती है, अगर किसी को कमर दर्द है, किसी को किसी प्रकार की समस्या है, तो मैं उस हल्दी का पाक बना देता हूँ, अर्थात उसे घी में भून करके गुड़ का सीरा बना करके उसमें डाल देता हूँ और घर में कह देता हूँ कि सब लोग इसको खाइए, और उसे खाने से बहुत सारी बीमारियाँ दूर हो जाती हैं। तो दोस्तों, आप भी कच्ची हल्दी का इस्तेमाल कीजिए, सूखी हल्दी का इस्तेमाल कीजिए, हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कीजिए, हल्दी के फूलों का इस्तेमाल करिए। देखिए कितना प्यारा फूल इसका दिख रहा है दोस्तों। आप समझ सकते हैं कि हल्दी एक ऐसा पौधा है जिसके पौधे खूबसूरत होते हैं, उसके तने खूबसूरत होते हैं और उसके बीज भी खूबसूरत होते हैं, साथ में उसके फल और फूल तो इतने खूबसूरत होते हैं कि ऐसा लगता है किसी ने गुलदस्ता बना दिया है, किसी ने जो है बुके बना दिया है। बहुत ही प्यारा फूल होता है। और यह हल्दी पाउडर जो है इसको बहुत सारे देश अपने नाम पेटेंट करा रहे हैं। है तो यह भारत की देन या भारत की औषधि है, भारत में उत्पन्न होने वाला पौधा है, लेकिन जो बहुत सारे विदेशी हैं, बहुत सारे देश हैं, उन्होंने हल्दी के प्रोडक्ट पर अपना पेटेंट करा लिया है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे इंडिया के हैं तो आप हल्दी का प्रयोग ज़रूर कीजिए और अपने देसी इस औषधि को विदेशों के हाथ में मत जाने दीजिए, यही मैं आपको सलाह देता हूँ। और आशा करता हूँ कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसी ही जानकारी लेकर के। तब के लिए, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, गुड बाय।